हेलो बच्चो क्लास सेविंद में मॉरल वेल्यू इंग्लिक्ष मेडिम में आपका एट चप्टर कंटीनियू था अईयूनी कल्चरल हेरिटेज एक अनोखा सांस्कृतिक एक अनोखी सांस्कृतिक विरासतिय धरोहर इसमें आपने फर्स्ट पार्ट आपने कंटीनियू को लि महाबलीपूरम महाबलीपूरम विच इज अल्सो आ युनेस्को वाइट्स हेरिटेज साइट महाबलीपूरम भी एक सयुक्त राष्ट सैक्षिक संगठन के अंतरगद विश्व की धरोहर है एंट फेमस तंजावर तैंपल ने तमिलनाडू और तमिलनाडू का प्रस्ट थ धंजावर मंदिर वह भी बहुत फेमस है दो मोस्ट फेमस बुद्धिस्ट इंफ्लेंस और एंडियन अर्किटेक्ट्चर और सबसे ज्यादा प्रिशिद्ध बुद्ध लोग का या बहुत धर्म का जो आर्किटेक्ट्चर उनका प्रिशिद्ध भवन निर्मान से अलिवा यो बहुत बुद्ध कैंड के बजाएक तूब के बजाएध के बजाए तूपके बजाएं कवरिंग द रिलेक्स ऑपड़ ऑव tara द्रम बुद्ध के फॉलोवर्स के लिए यह बहुत ज्यादा मनुरम द्रश्य उनके देखने के लिए अशोका दग्रेट टू 269 BC अशोका जुमान हुए 289 बिफोर क्राइस्ट एंड 232 BC इतनी रेट को बिटा जो आपके सामने एडिस क्रेडिट क्रेडिट वस बिल्डिंग 8 स्टूप्स जो यह बिल्डिंग है उसमें 8 स्टूप्स हैं ऑन दरेविंग प्रफियों स्टूप्स नाच लें इतन भॉपल विब्रेट ब्लीग कि एक पहाड़ी पर सांची के स्टूप कहले हैं बिल्डिंग अज्व्टिंग आइंग। यह महान स्थूफ हैं जैनिज्म जैनिज्म had its influence on the architecture of even through their style inamitted the Hindu-Buddh Buddhist style जैनिज्म और जैन धर्म कभी बहुत अधिक जैन धर्म के भी बहुत अधिक जैलियां हैं और इंडिया भारत में through their style inamitted उनकी संस्कृति और उनकी उनकी जो है वास्तु शैली वह भी अनूठी देखने को मिलती है the Hindu and Buddhist ठीक है हिंदू और बुद्धों की भी उनकी स्टाइल में उनकी जैसी लगवग या थोड़ी चे अलग है the striking thing about these temples is that they are they are चौमुख इनका मुख्य इनके मंदिर में जो मुख्य भाग है वो चौमुख की आकार का या चार फेस बाला चेहरा चौमुख टेंपल ऑफ पलितना built 1618 AD जो बनबाय गया था 1618 AD में इस वेरी इंट्रिक्टली डेकोरेट जैन टेंपल जो बहुत सुंदर से सजा गुआ है with four shaped श्रीन चार चेहरो वाला मंदिर श्रीन होता बच्चो बड़ा मंदिर बहुत बड़े मंदिर जो होते हैं बहुत बड़े बड़े मंदिर होते हैं जहां पर हजारों लोग एक साथ जाते हैं उन्हें श्रीन कहते हैं of Lord अधितिनाथ भगबान अधितिनाथ का ओके बच्चो थैंक यू सो मच वाचिंग माई वीडियो फिर से वही तीन बात हैं जो आपको फॉलो करनी है शोशल डिस्टेंसिंग बार बार हाथ दोना सैनिटाइज करना अपने आपको सुक्ष रखना व्यक्तिकत सुक्षत रखना आसपास सुक्षत का बातावर रहना खुश रहिए बहुत जरूरी हो तो ही घर से बाहर निकलिए मास्क चेहरे पर जरूर होना चाहिए ओके बच्चो थैंक यू सो मच